और लिख लिजिए चार जून पर यहां बीजेडी सरकार की एक्सपारी डेट लिखी हुई है चार जून पर यहां बीजेडी की एक्सपारी डेट लिखी हुई है माल लिजिए भाईयों भहनों आज साथ मई है छे मई है आज छे मई है छे जून को बीजेडी के मुख्यमंत्री पत्किया उमेदवारताय होगा दस जून को भुमनेश्वर में बीजेडी के मुख्यमंत्री का शपत्समारों होगा और मैं आज आप सबको भाजपा के सरकार के मुख्यमंत्री के शपत्समारों के लिए निमंत्रण देने आया हूँ ओडिस्सा में बीजेडी अस्त है कॉंग्रेट पस्त है और लोग बीजेडी पी पर आस्वस्त है और सिर्फ भाजपा उमीदों का नया सूरज बन कर आई है ओडिस्सा में पहले करीब पच्चास साल कॉंग्रेश और फिर पत्तिस साल से बीजेडी सरकार रही है लेकिन हुआ क्या ओडिस्सा के पास भरपूर पानी भी है ओडिस्सा के पास भरपूर उपजाओ जमिन भी है उडिस्से के पास जमिन के नीशे खनीश का खजाना भी है इतना लंबा समूद्री तड़ भी है बैरामपूर जैसा ट्रेड सेंटर भी है ये तो सिल्क सीटी भी है और खाज्य की राज़दानी भी है यहाँ इतिहास भी है संस्कृती की धरोहर भी है सब कुछ है परमात्मा ने इतना दिया है मैं हर बार कहता हूँ फिर ऐसा क्या हुआ कि इतने अमीर ओडिसा की मेरी बात समझ ना इतने अमीर ओडिसा की जनता गरीब रह गई ओडिसा अमीर है जनता गरीब है इसका जबाब है यह पाप किस ने किया यह पाप किस ने किया यह पाप किस ने किया इसका जबाब है पहले कॉंग्रेस और फिर बीजेडी के नेताओं की लूड़